तो कैसे हैं आप लोग? मैं RITESH GIRI आप सभी लोग का अपने यूट्यूब चैनल पे हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों देखिए, ALGEBRA का सीरीज हम लोग चला रहे हैं और सीरीज में हम लोग स्पेशल केस डिस्कस कर रहे हैं दोस्तों। और स्पेशल केस में चार स्पेशल केस हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। ये हमारा पांचवा और आखिरी स्पेशल केस है। अगर अब तक आपने ये चारों स्पेशल केस नहीं देखा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक अपलोड करवा दिया दोस्तों, उसको जरूर देखिए जाके। उसके बाद आके इस स्पेशल केस को देखिए, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्पेशल केस है दोस्तों। तो समय न व्यर्थ करते हुए आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो पांचवा स्पेशल केस पहले एक बार मैं ब्रीफ कर दूं। First of all, first special case दोस्तों कितना था, तो हमारा x plus one by x की वैल्यू टू था, जहाँ पे x का वैल्यू वन आ रहा था। अगला क्या था, x plus one by x का वैल्यू माइनस टू था, वहाँ से x का वैल्यू माइनस वन था। तीसरा स्पेशल केस क्या था, x plus one by x का वैल्यू माइनस वन था, यहाँ से x cube का वैल्यू प्लस वन आया था। चौथा क्या था, x plus one by x का वैल्यू प्लस वन था, यहाँ से आपका x cube का वैल्यू माइनस वन आया था। और छठा स्पेशल केस हमारा होगा x plus one by x की वैल्यू रूट थ्री हो जाएगी, यहाँ से x का पावर सिक्स का वैल्यू माइनस वन आएगा। क्लियर है कैसे आता है दोस्तों? इसको, इसको भी हम लोग देख लेते हैं। कंप्यूटर जी जरा इसको रोटेट किया जाए दोस्तों। तो देखिए हमने बोला यहाँ से कंप्यूटर जी, यहाँ से x plus one by x का वैल्यू कितना है दोस्तों, रूट अंडर थ्री। तो इसको हम लोग सॉल्व करते हैं तो यहाँ से पहले क्यूब करते हैं। क्या करते हैं दोस्तों, क्यूब कर देते हैं। तो यहाँ कितना हो जाएगा, x cube plus one by x cube plus three a b होता है तो three x into one by x और x plus one by x होता है is equal to root three का क्यूब, तो थ्री रूट थ्री हो जाएगा दोस्तों। कैसे, तो root three into root three into root three, ये दोनों रूट थ्री मिल गए थ्री और ये थ्री रूट थ्री, ये एक्स एक्स कैंसिल हो गया, तो इसका वैल्यू कितना हो गया, तो यहाँ देखिए x cube plus one by x cube plus का three into x plus one by x का वैल्यू रूट थ्री गिवन है और ये भी थ्री रूट थ्री हो गया, ये आपस में कैंसिल आउट हो गया। तो x cube plus one by x cube का वैल्यू कितना आ गया, जीरो आ गया। कितना आ गया दोस्तों, x cube plus one by x cube आ गया जीरो। तो यहाँ से एलसीएम, एक तो पहले हमारा ये टर्म मिल गया, वहां से इसके बाद हम लोग एलसीएम ले लेते हैं, कितना हो जाएगा, तो x का power six plus one divided by x cube is equal to zero. Clear है। इसके बाद फिर से देखिए तो x का पावर सिक्स प्लस वन बराबर जीरो, तो x का पावर सिक्स की वैल्यू कितनी आ गई, माइनस वन। उम्मीद करते हैं ये चीज़ आपको समझ आ गया होगा। तो x plus one by x की वैल्यू रूट अंडर थ्री हो गई दोस्तों। हमें क्या पता चला यहाँ से, तो हमें ये पता चला अगर x plus one by x की वैल्यू अंडर रूट थ्री हो गई तो x का पावर सिक्स का वैल्यू कितना हो जाएगा, माइनस वन। पांचवा स्पेशल केस है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखना है। क्लियर है। चलिए मूविंग टू our question, दस क्वेश्चन लिए हैं दोस्तों हमने इस पे। तो देखिए x plus one by x की वैल्यू रूट थ्री है, तो x cube plus one by x cube अभी हमने सॉल्व किया था, इसका आंसर कितना हो जाएगा, जीरो। अभी हमने सॉल्व किया दोस्तों यहाँ पर क्यूब करने के साथ, कंप्यूटर जी दिखाइए, तो x cube plus one by x cube कितना गया था, जीरो। और यही पूछा हुआ है, ये CGL 2016 मेंस में आया था दोस्तों। देखिए CGL 2016 मेंस में ये क्वेश्चन आया था। ठीक है, आगे चले, moving to our next question. Computer ji इसको एक बार नीचे, स्क्रीन को नीचे ले चलिए।
चलिए क्वेश्चन नंबर 72। अब देखिए x का पावर सिक्स, यहाँ से हमें पता चलता है x का पावर सिक्स का वैल्यू कितना हो जाएगा, माइनस वन। तो माइनस वन प्लस वन बराबर कितना हो जाएगा, zero. Minus one plus one बराबर आंसर कितना हो जाएगा, जीरो। उम्मीद करते हैं आप सभी लोग को समझ आ रहा होगा, एकदम समझ आ रहा है। लाइक कीजिए वीडियो को, लाइक कीजिए। तो x का पावर सिक्स का वैल्यू कितना हो जाएगा यहाँ से, तो x का पावर सिक्स का वैल्यू माइनस वन, तो minus one minus one upon minus one, तो ये माइनस और माइनस क्या हो गया दोस्तों, यहाँ भी माइनस और ये प्लस वन हो गया, तो ये माइनस वन प्लस वन बराबर आंसर कितना हो गया, जीरो। क्लियर है। चलिए moving to our next question. यहाँ से भी देखिए, तो यहाँ से हमको पता चला x का पावर सिक्स का वैल्यू कितना आ गया, माइनस वन। तो ये क्या हम लिख सकते हैं, x का power six one plus one बराबर जीरो, x का power six plus one is equal to zero. तो यहाँ से देखिए ना, इन दोनों में x का पावर पाँच सौ कॉमन ले लेते हैं तो कितना बचेगा, तो x का पावर सिक्स प्लस वन बचेगा। चार सौ और थ्री नाइन्टी फोर में भी x का पावर थ्री नाइन्टी फोर कॉमन ले लेते हैं तो कितना बचेगा, तो x का पावर सिक्स प्लस वन बचेगा। इन दोनों में भी कितना कॉमन ले लेते हैं हम लोग, तो x का पावर बारह कॉमन ले लेते हैं तो कितना बचेगा, x का पावर सिक्स प्लस वन और ये x का पावर सिक्स ही बचा। तो यहाँ से देखिए, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ये जीरो हो गया, ये भी जीरो हो गया आपका, ये भी जीरो हो गया, x का पावर सिक्स बचा और x का पावर सिक्स का वैल्यू कितना, माइनस वन। तो इसका आंसर कितना आ गया, माइनस वन। क्लियर है। अगर इसको मैं दूसरे तरीके से बता देता हूँ, ये आपका मेथड वन हो गया, इसको इस क्वेश्चन को हम लोग पार्टिकुलर इस क्वेश्चन को हम लोग मेथड नंबर टू से भी करते हैं दोस्तों। चलिए मेथड नंबर हम लोग टू से भी करेंगे। टू में क्या है ना, मैं एक थोड़ा सा अप्रोच आपको देता हूँ। टू में हमें क्या करना है, टू में हमें देखिए x की पावर सिक्स की हायर वैल्यूज निकालनी है। तो देखिए हायर वैल्यूज, लोअर वैल्यूज तो हम नहीं निकाल सकते, हमें हायर वैल्यूज निकालना है। तो x का पावर सिक्स का वैल्यू माइनस वन, ये भी आपका कौन सा फॉर्मेट है, वन ओमेगा ओमेगा स्क्वायर का फॉर्मेट है। मैंने बताया इमेजिनरी नंबर है आपका। यहाँ से x does not is equal to minus one, x का वैल्यू माइनस वन नहीं होगा। देखिए किसी नंबर का स्क्वायर करते हैं ना तो पॉजिटिव आता है, तो जैसे एक्स क्यूब का स्क्वायर कीजिएगा तो एक्स का पावर सिक्स हो जाएगा दोस्तों, ये वैल्यू कितनी, माइनस वन। ये आपका इमेजिनरी नंबर है, कॉम्प्लेक्स नंबर है, ये आपका कॉम्प्लेक्स नंबर है जिसमें से इमेजिनरी पार्ट है ये आपका, ठीक है। वन जिनका इलेवन ट्वेल्व मैथ्स होगा वो जानते होंगे, वन ओमेगा ओमेगा स्क्वायर का फॉर्मेट है ये, समझ रहे हैं। एसएससी कहते हैं कि नहीं सिलेबस टेंथ तक का है, टेंथ तक के बारे में कॉम्प्लेक्स नंबर जानना ही नहीं था, पर इससे फर्क नहीं पड़ता हमें, आगे की वैल्यू हमें निकाल सकते हैं। तो x का पावर सिक्स बराबर माइनस वन है, तो आगे का वैल्यू स्क्वायर करेंगे तो छः दूनी बारह हो जाएगा, कितना हो जाएगा, प्लस वन। क्यूब करेंगे तो x का पावर अठारह हो जाएगा, तो ये कितना, माइनस वन हो जाएगा। क्लियर है। यहाँ पे ये वैल्यू कितनी हो जाएगी, माइनस वन, समझ रहे हैं। अब देखिए छः का मल्टीपल हमें ढूंढना पड़ेगा दोस्तों, कितना, छः का मल्टीपल हमें सर्च करना पड़ेगा। तो बेटर ये है, यहाँ से देखिए इसको हम लोग कितना लिख सकते हैं, तो इसको हम लोग लिख सकते हैं x का पावर सिक्स का क्यूब प्लस x का पावर सिक्स का स्क्वायर प्लस x का पावर सिक्स, ऐसे लिख सकते हैं। और ये तो यहाँ कॉमन ही ले लीजिए, ज़्यादा बेटर रहेगा। यहाँ पे क्या ले लीजिए, कॉमन ही लीजिए, ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि वो छः के मल्टीपल में आता ही नहीं है, नहीं आता है। तो ये देखिए x का पावर सिक्स प्लस वन, ये जीरो हो गया, ये जीरो हो गया, ये माइनस वन का पावर थ्री हो गया, प्लस माइनस वन का स्क्वायर हो गया और ये माइनस वन, तो ये देखिए माइनस वन का पावर थ्री कितना हो गया, तो पहला दोनों जीरो हो गया और फिर यहाँ पे कितना हो गया माइनस वन प्लस वन फिर माइनस वन, ये दोनों कट गया, तो आंसर कितना आ गया, answer is the minus one. चलिए उम्मीद करते हैं आपको समझ आ रहा होगा। चलिए moving to our next question दोस्तों। देखिए क्वेश्चन नंबर 75, मैं उम्मीद करूंगा कि वीडियो को आप लोग एक बार पॉज करें, खुद से ट्राई करें, वीडियो को पॉज करें, खुद से ट्राई करें। उम्मीद करते हैं आप लोगों ने ट्राई किया होगा। तो देखिए यही कॉन्सेप्ट लगाते हैं हम लोग, तो हम लोग कितना लिख सकते हैं, एक ए का पावर एक सौ आठ into a cube plus one upon a का पावर एक सौ आठ इंटू ए क्यूब, क्या लिख सकते हैं। और यहाँ से हमको पता है ए का पावर सिक्स का वैल्यू कितना, माइनस वन, तो एक सौ आठ ही क्यों लिखा हमने क्योंकि छः का मल्टीपल है, एक सौ आठ ही इसलिए लिखा हमने क्योंकि छः का मल्टीपल है। तो इसको लिख सकते हैं ए का पावर सिक्स अठारह इंटू ए का cube plus one upon a का पावर सिक्स का कितना अठारह इंटू ए क्यूब। तो यहाँ से ये माइनस वन आ गया, क्यूब करेंगे तो ए का पावर कितना हो जाएगा सिक्स पावर अठारह कर देते हैं दोस्तों, क्यूब नहीं करते सॉरी दोस्तों, क्या करते हैं पावर अठारह कर देते हैं। तो माइनस वन का पावर अठारह करेंगे तो ये कितना हो जाएगा प्लस वन हो जाएगा। तो यहाँ पे सिंपली हमारा कितना हो गया a cube plus one upon a cube, और मैंने बताया था a cube plus one upon a cube कितना हो जाएगा जीरो। पहले क्वेश्चन में ही हमने देखा था a cube plus one upon a cube कितना हो जाएगा जीरो। क्लियर है, उम्मीद करते हैं समझ आ रहा होगा आपको। कंप्यूटर जी नेक्स्ट क्वेश्चन पे ले चलिए। चलिए moving to our next question. देखिए तो यहाँ पे क्या करते हैं, x का ऊपर नीचे डिवाइड कर देते हैं, x by x, और यहाँ भी कितना करते हैं x by x कर देते हैं, तो x का पावर ट्वेंटी फोर हो जाएगा और by x plus x upon x का पावर ट्वेंटी फोर। एक बार वीडियो को पॉज करें और आप खुद से ट्राई करें, एक बार आप लोग वीडियो को पॉज करें और खुद से ट्राई करें। उम्मीद करते हैं आप लोगों ने ट्राई कर रखा होगा दोस्तों। तो देखिए यहाँ पे हम लोग कितना लिख सकते हैं, x का power twenty four divided by x, तो x की पावर सिक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो यहाँ से बोलिएगा x का पावर सिक्स का वैल्यू हो जाएगा माइनस वन, कितना हो जाएगा माइनस वन। तो पावर फोर करते हैं तो x का पावर चौबीस का वैल्यू प्लस वन हो जाएगा, तो यहाँ से simply one by x plus x बचा और x plus one by x का वैल्यू कितना हो जाएगा root under three, x plus one by x का वैल्यू कितना हो जाएगा रूट अंडर थ्री। क्लियर है। चलिए moving to our next question, यहाँ भी सेम वही करते हैं, तो इसको लिख सकते हैं x का पावर अठारह बटा x और प्लस x अपॉन x का पावर अठारह लिख सकते हैं। तो यहाँ से हमको पता चलेगा x का पावर सिक्स का वैल्यू कितना माइनस वन, तो x का पावर अठारह कितना हो जाएगा, क्यूब करेंगे तो ये माइनस वन ही रहेगा, क्यूब करेंगे क्या करेंगे क्यूब करेंगे तो यहाँ माइनस वन हो जाएगा, तो माइनस वन अपॉन एक्स और plus x upon minus one, तो यहाँ से माइनस कॉमन ले लेंगे तो one by x plus x हो जाएगा, तो x plus one by x की वैल्यू कितनी रूट अंडर थ्री, तो ये आंसर कितना हो जाएगा दोस्तों minus one root minus root under three. उम्मीद करते हैं आपको समझ आ गया होगा दोस्तों। चलिए आखिरी दो सवाल आज के वीडियो के।
यहाँ से भी देखिए सेम क्वेश्चन है, तो यहाँ से ये CGL मेंस का क्वेश्चन है। तो दोस्तों देखिए x का पावर सिक्स का वैल्यू माइनस वन आ जाएगा, तो यहाँ से कितना कर सकते हैं, यहाँ पे x का पावर सिक्स कॉमन ले लेते हैं, सिक्स नहीं दोस्तों ट्वेल्व कॉमन लेते हैं, तो कितना बचेगा x का power six plus one plus one common लेते हैं x का पावर सिक्स प्लस वन, तो यहाँ से हम देखेंगे x का पावर सिक्स प्लस वन बराबर जीरो, तो ये भी जीरो हो जाएगा, ये भी जीरो, तो आंसर कितना हो जाएगा जीरो। ये मेथड नंबर वन था आपका, क्लियर है। मेथड नंबर टू भी हम लोग डिस्कस कर लेते हैं दोस्तों। क्या डिस्कस करते हैं हम लोग, मेथड नंबर टू। कंप्यूटर जी सेम फॉर्मेट है आपका मेथड नंबर टू। तो देखिए यहाँ से हमको पता चला मेथड नंबर टू में x का पावर सिक्स का वैल्यू कितना हो गया माइनस वन, तो ये x का पावर सिक्स का क्यूब लिख सकते हैं, प्लस x का सिक्स का स्क्वायर लिख सकते हैं, प्लस x का पावर सिक्स प्लस वन, तो माइनस वन का क्यूब प्लस माइनस वन का स्क्वायर प्लस माइनस वन और प्लस वन, तो यहाँ पे alternate minus one plus one हो गया क्या, minus one plus one minus one plus one बराबर आंसर कितना गया जीरो। क्लियर है, बराबर आंसर कितना गया जीरो। समझ आ गया सबको? चलिए उम्मीद करते हैं समझ आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन। थोड़ा सा फॉर्मेट चेंज है, यहाँ से थोड़ा सा फॉर्मेट क्या है चेंज है। तो देखिए यहाँ पे वैल्यू कितनी हो जाएगी, x square plus one is equal to root seven x, root seven x को उधर लेके चले जाएंगे तो ये हो जाएगा, तो यहाँ से कितना आ जाएगा x plus one by x का वैल्यू रूट अंडर सेवन, और हमको क्या निकालना है, क्यूब निकालना है। तो ये क्यूब कितना होता है, a cube minus three a होता है ना, इसकी वैल्यू कितनी होती है ए क्यूब माइनस का थ्री है, तो रूट सेवन का क्यूब माइनस का थ्री इंटू रूट सेवन। ये कहाँ से आया नहीं समझ आ रहा है तो वीडियो को एक बार पुराने वीडियो को देखिएगा दोस्तों, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक सब मेंशन है। तो सात का क्यूब कितना हो जाएगा दोस्तों, तो सेवन रूट सेवन और माइनस का थ्री रूट सेवन, आंसर कितना आ जाएगा इसका फोर रूट सेवन, इसका आंसर कितना आ जाएगा फोर रूट सेवन। देखिए मैं बता रहा हूँ x plus one by x की वैल्यू अगर ए होती है तो x cube plus one by x cube का वैल्यू कितना होता है ए क्यूब, और इधर का प्लस थ्री है उधर जाके माइनस का थ्री हो जाता है। ठीक है दोस्तों, चलिए moving to our next question, आखिरी क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम लोग। तो यहाँ पे देखिए root x plus one by root x का वैल्यू कितना दिया हुआ है तीन, स्क्वायर करते हैं तो x plus one by x square हो जाएगा, और तीन का स्क्वायर माइनस दो, तो तीन का स्क्वायर नौ माइनस दो कितना हो जाएगा सात। फिर से स्क्वायर करते हैं तो x square plus one by x square, सात का स्क्वायर माइनस दो, उनचास माइनस दो कितना हो जाएगा सैंतालीस। क्लियर है। फिर से स्क्वायर करते हैं तो x का power four plus one upon x का पावर फोर कितना हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पे हो जाएगा आपका स्क्वायर फोर्टी सेवन का स्क्वायर माइनस टू। नहीं स्क्वायर करने की जरूरत ही नहीं है क्योंकि हमें पावर फोर ही तक निकालना है दोस्तों। अगर पावर एट रहता तब तो हम करते, तो इसकी रिक्वायरमेंट है नहीं है दोस्तों, इसकी रिक्वायरमेंट नहीं है। कंप्यूटर जी एक बार इसको इरेज कर दिया जाए जरा सा, क्योंकि हमें मैक्सिमम पावर फोर तक ही जाना है, तो आगे स्क्वायर करने की जरूरत हमें नहीं है। तो यहाँ से लिख सकते हैं क्या, x square plus one by x square की वैल्यू फोर्टी सेवन है, तो क्या लिख सकते हैं एक्स स्क्वायर एक्स का पावर फोर, यहाँ से एक्स का पावर फोर प्लस वन बराबर फोर्टी सेवन एक्स स्क्वायर लिख सकते हैं क्या।
X square plus one बराबर कितना, फोर्टी सेवन एक्स स्क्वायर। तो यहाँ पे ये वैल्यू कितना हो जाएगा, एक्स का power four minus forty seven x square लिख सकते हैं। तो एक्स का पावर फोर का वैल्यू कितना लिख सकते हैं हम लोग, तो लिख सकते हैं forty seven x square minus one minus forty seven x square. तो ये दोनों कैंसिल आउट हो गया, बचा कितना माइनस वन, तो minus one is the right answer. ये क्वेश्चन आपका सीपीओ का है दोस्तों, अभी पिछले साल ही पूछा है सीपीओ 2019 में। अभी ये क्वेश्चन आपका पिछले साल सीपीओ 2019 का था, इससे पहले वाला भी क्वेश्चन कंप्यूटर जी जरा सा दिखा दीजिए, ये भी क्वेश्चन आपका सीपीओ 2019 का ही था, सीपीओ 2019 का ही। देखिए अगर वीडियो आपको बहुत अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक जरूर करें और शेयर करें दोस्तों, शेयर किए हुए बिना कोई जाएगा नहीं, कोई भी बिना शेयर किए हुए वीडियो जाएगा नहीं, चाहे अच्छा लग रहा हो चाहे खराब लग रहा है वीडियो तो आप शेयर कीजिए, अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, नहीं अच्छा लगे तो लाइक नहीं कीजिए, लेकिन शेयर जरूर कीजिए। और दोस्तों उम्मीद करते हैं इस वीडियो में हंड्रेड प्लस लाइक की, ज़्यादा नहीं है दोस्तों, आप लोग पूरा कर दीजिएगा। पिछले वीडियो आप लोगों को काफ़ी पसंद आया, ये भी उम्मीद करते हैं पसंद आएगा, हंड्रेड प्लस लाइक की उम्मीद करते हैं। चलिए दोस्तों धन्यवाद।